Fatty acids examples. Students, अगर हम फैटी एसिड्स की ओवरऑल बात करें तो fatty acids they range from four carbon to thirty six carbon. Fatty acid की एक बहुत बड़ी वैरायटी है जो कि लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर पाई जाती है। तो वन बाय वन तो स्टडी करना मेरे ख्याल में हमारे फिजिबल नहीं होगा। तो यहाँ हम जो मोस्ट कॉमन या बायोलॉजिकली ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैटी एसिड्स हैं हम उनको जो है वो स्टडी करेंगे या उनको थोड़ी सी एग्जांपल जो है वो देखते हैं। फर्स्ट द कंटेंट्स, जो फैटी एसिड्स की कंटेंट्स लिस्ट में सबसे पहले हैं palmitic acid, stearic acid, arachidic acid, palmitoleic acid, oleic acid, linoleic acid and linolenic acids. Palmitic acid. Palmitic acid is a sixteen carbon fatty acid. ये कैसा फैटी एसिड है जिसमें टोटल नंबर ऑफ कार्बन जो सिक्सटीन है, it is a saturated fatty acid, means तमाम के तमाम जो carbon atom they have single covalent bond, कहीं भी डबल कोवेलेंट बॉन्ड मौजूद नहीं है जी। इसका molecular formula is C sixteen H thirty two O two. Again अगर इसमें देखें तो oxygen is very limited amount में मौजूद है। मेल्टिंग पॉइंट, इसकी मेल्टिंग पॉइंट में अगर देखें तो it is sixty two point nine. Palmitic acid it widely distributed in animals, plants and the micro organisms. तो माइक्रो स्पेशली जो फैटी जो हमारी सेल मेम्ब्रेन्स बनाते हैं, जो फास्फोलिपिड्स कहते हैं, फास्फोलिपिड्स के अंदर पाल्मिटिक एसिड जो है वो बहुत ज़्यादा मौजूद होता है। Stearic acid, second fatty acid, palmitic acid sixteen carbon है, स्टीरिक एसिड जो था ये सिक्सटीन कार्बन फैटी एसिड है। This is also saturated fatty acid, ये भी सैचुरेटेड है और ये एनिमल फैट्स के अंदर मौजूद है। एनिमल फैट्स यानी वो फैट जो हमारी बॉडी के अंदर स्टोर है वो बेसिकली जो है वो उसके अंदर ज़्यादातर जो स्टेरिक एसिड जो है वो पाया जाता है। इसके अलावा अगर हम इसकी अपीयरेंस देखते हैं तो इसका मेल्टिंग पॉइंट is sixty nine point six. तो अब रूम टेम्परेचर तो होता है इट्स ऑलमोस्ट जो है वो थर्टी सेवन कर ले, थर्टी सेवन से भी कम होता है, थर्टी, थर्टी फाइव, ट्वेंटी फाइव, तो सिक्सटी नाइन इसका मेल्टिंग पॉइंट है। तो ये वैक्सी अपीयरेंस देगा, बहुत यानी क्रिस्टलाइन सॉलिड नहीं है, हार्ड सॉलिड नहीं है, लेकिन एक वैक्स लाइक सॉलिड की अपीयरेंस देगा ये। Arachidic acid, arachidic acid is also twenty carbon fatty acid. अभी ट्वेंटी कार्बन है, सेचुरेटेड है। It is present in peanut and corn oil, peanut और कॉर्न ऑयल के अंदर मौजूद है। मेल्टिंग पॉइंट इसका जो है वो सेवेंटी सिक्स पॉइंट फाइव है। अगर आप तीनों फैटी एसिड को कंपैरिजन करें, सिक्सटीन कार्बन वाले का है सिक्सटी टू, एटीन कार्बन वाले का है सिक्सटी नाइन और ट्वेंटी कार्बन वाले का हमारे पास जो है वो 76.5 है। तो मीन जैसे जैसे कार्बन चेन इंक्रीज़ कर रही है उसके साथ साथ मेल्टिंग पॉइंट भी इंक्रीज़ कर रहा है। ये इसकी प्रॉपर्टी है कि कार्बन चेन साइज़ इंक्रीज करने से मेल्टिंग पॉइंट इंक्रीज़ करता है। अच्छा, यहाँ अगर आप तीनों डायग्राम्स को देख इसमें देख लें, टॉप के ऊपर पामिटिक एसिड है, देन स्टेरिक एसिड और सबसे नीचे अरेकिडिक एसिड है। इसमें जस्ट जो डिफरेंस है वो यह है कि इसमें कार्बन चेन जो है वो उसमें एडिशन होती चली जा रही है। इसमें कार्बन जो चेन है वो इलोंगेटेड है, जबकि टर्मिनल के ऊपर सी डबल ओ एच ग्रुप जो है वो कार्बोक्सिलिक ग्रुप जो है वो मौजूद है। आगे हमारे पास आ जाएंगे unsaturated fatty acids. Unsaturated fatty acid में सबसे पहले है पामिटोलिक एसिड। पामिटिक एसिड जो है वो सैचुरेटेड है, पामिटोलिक एसिड जो है वो क्या हमारे पास अनसैचुरेटेड है। सिक्सटीन कार्बन है। अनसैचुरेटेड का मतलब यह है कि इसके अंदर डबल बॉन्ड पाया जाता है, ये मोनो अनसैचुरेटेड आई मीन एक अनसैच डबल बॉन्ड जो इसके अंदर पाया जाता है। फैटी एसिड्स में अगर एक डबल बॉन्ड हो तो वो हमेशा या हमेशा के बजाय आप कह सकते हैं most mostly it is present at carbon number nine, ये नाइन और टेन के दरमियान मौजूद होगा। यानी अगर आपसे मैं पूछता हूँ, अच्छा मुझे बताएं कि एक फैटी एसिड है उसके अंदर एक डबल बॉन्ड पाया जाता है तो उसकी पोजीशन क्या है, आपने फ़ौरन से कहना जी कार्बन नंबर नाइन, ये नाइन और टेन के दरमियान है। अगर हमसे ये पूछता हूँ अच्छा मुझे बताएं कि जिसमें दो डबल बॉन्ड हैं उनकी पोजीशन क्या होगी, तो पहला कार्बन नंबर नाइन और टेन के दरमियान है, जबकि दूसरा ट्वेल्व और थर्टीन के ऊपर है। तो पोजीशन वाइज पहला नाइन और दूसरा थर्टीन है। इस तरह से अगर किसी फैटी एसिड के अंदर तीन डबल बॉन्ड्स हैं तो पहले की पोजीशन होगी नाइन, दूसरे की ट्वेल्व और तीसरे की फिफ्टीन। ये जनरल रूल है, इससे डेविएशन भी होती हैं, लेकिन मोस्टली जो है वो नाइन, ट्वेल्व और थर्टीन, फिफ्टीन ये तीन पोजीशन है जहाँ डबल बॉन्ड एग्जिस्ट करते हैं। तो चूँकि पामिटोलिक एसिड में एक ही डबल बॉन्ड है वो कार्बन नंबर नाइन के ऊपर मौजूद होगा। अच्छा, अब इसके जो मेल्टिंग पॉइंट आप नोट करें थर्टीन पॉइंट फोर, पीछे हमने सिक्सटीन कार्बन वाले का देखा सिक्सटी टू पॉइंट समथिंग, जबकि इसका थर्टी यानी सिक्सटी कहाँ और थर्टीन कहाँ, तो एक डबल बॉन्ड आने से मेल्टिंग पॉइंट जो है बहुत ज़्यादा डाउन हो रहा है नीचे, जिसका मतलब है कि जैसे जैसे डबल बॉन्ड जिन फैटी एसिड के दरमियान बनते चले जाएंगे उनका मेल्टिंग पॉइंट ऑटोमेटिकली डिक्रीज करता चला जाएगा। जी, oleic acid, oleic acid eighteen carbon fatty acid है हमारे पास, ये भी अनसेचुरेटेड है और ये आमतौर पर जो हमारे जो एडिपोज टिश्यूज़ के अंदर जो है वो मौजूद है। और ओलिक एसिड में जो डबल बॉन्ड है इसकी पोजीशन भी वही होगी जो हमने पीछे पामिटोलिक एसिड के अंदर देखी है, कार्बन नंबर नाइन और टेन के दरमियान में। ठीक है, इसका मेल्टिंग पॉइंट हमारे पास जो it is the one degree centigrade.
लाइनोलेनिक एसिड, लाइनोलिक एसिड, ये दो हैं, एक है लाइनोलिक एसिड, एक है लाइनोलेनिक एसिड। लाइनोलिक एसिड जो है अगर हम इसको देखें, it is 18 carbon poly unsaturated fatty acid है। पॉली अनसेचुरेटेड का मतलब यह है कि इसके अंदर एक से ज़्यादा डबल बॉन्ड मौजूद हैं। अच्छा, इसको हम ओमेगा सिक्स भी कहते हैं। आपने अक्सर बाज़ार में जाते देखते हैं, टीवी पर कमर्शियल देखते हैं, जब किसी कुकिंग ऑयल वगैरह की आती है उसकी जो है वो इश्तिहार चलता है तो उसमें कहते हैं जी ओमेगा थ्री के तहफ़्फ़ुज़ के साथ, ओमेगा सिक्स के तहफ़्फ़ुज़ के साथ। ये ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स क्या है? ये बेसिकली उसके अंदर फैटी एसिड्स हैं जो कि एक्चुअली ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स फैटी एसिड जो है हमारे लिए बहुत यूज़फुल हैं, ठीक है। अच्छा, अब हम इनको ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स क्यों कहते हैं, ये हम लास्ट वाली स्लाइड में जाकर जब स्ट्रक्चर देखेंगे तो उसमें आपको बताऊंगा कि ये ओमेगा सिक्स क्यों कहते हैं इसको, ठीक। इसका मेल्टिंग पॉइंट जो है that is one to five degree centigrade. Linolenic acid, linolenic acid अगर हम इसको देखते हैं तो ये 18 कार्बन है, पॉली अनसेचुरेटेड है, इसको ओमेगा थ्री कहते हैं। अभी हमने पीछे जो देखे लाइनोलिक एसिड ओमेगा सिक्स था, ये वाला ओमेगा थ्री है, और it is also essential fatty acids. तो ये हमारे पास एसेंशियल फैटी एसिड है और इसका मेल्टिंग पॉइंट माइनस इलेवन डिग्री। एसेंशियल का मतलब ये है कि it must present in our diet. अगर ये फूड का हिस्सा नहीं है तो हमारा बॉडी इस फैटी एसिड को सिंथेसाइज नहीं कर सकता। अगर इसकी डेफिशिएंसी तो हमें मुख्तलिफ डिजीज़ जो है वो हो सकती हैं। तो it must be present in our diet. सबसे ऊपर तो हमारे पास ओलिक एसिड है, लाइनोलिक एसिड और लाइनोलेनिक एसिड, ये नीचे वाले दोनों हैं। जो सी डब्ल्यू एच ग्रुप है इसको हम कार्बन नंबर वन कहते हैं, कार्बोक्सिल ग्रुप को। इसके अगर आप बिल्कुल दूसरी तरफ चले जाएं, दूसरे एंड के ऊपर सी एच थ्री मौजूद है। ये सबसे जो डिस्टल हमारे पास सी एच थ्री ग्रुप है इसको हम कहते हैं ओमेगा कार्बन। ये जो है इसके लिए ओमेगा का वर्ड यूज़ होता है। अब सी डब्ल्यू एच ग्रुप ये बेसिकली कार्बन नंबर वन है, इससे जो सबसे एंड वाला कार्बन है this is the omega carbon. अगर डबल बॉन्ड इस ओमेगा कार्बन से छः कार्बन दूर है तो हम इसको ओमेगा सिक्स बोलेंगे। अगर आप इसको देखें, one, this is carbon number one, this is two, this is three, four, five and six. तो लिहाजा लाइनोलिक एसिड को हम क्या कहेंगे, it is omega six. इस से अगर आप लाइनोलेनिक एसिड के ऊपर आ जाएं, इसका जो ओमेगा कार्बन है इससे डबल बॉन्ड तीसरी पोजीशन के ऊपर मौजूद है, वन, टू एंड थ्री। तो लिहाजा linolenic acid is actually the omega three fatty acid. तो ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स का ताल्लुक बेसिकली कि सबसे जो टर्मिनल पॉइंट है उससे डबल बॉन्ड कितनी दूर है, ये इसको एक्सप्लेन करता है।